नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या समाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
स्वास्थ्य सहिया का आंदोलन, मानदेय और नियमितीकरण की मांग। Jharkhand प्रदेश सहिया संघ के बैनर तले 3 दिवसीय धरना का आयोजन Ranchi में किया गया। धरना के पहले दिन 17 नवंबर को सहियाओं ने राजभवन के समक्ष एकजुटता दिखाते हुए अपना आक्रोश जाहिर किया। गौरतलब है कि इन सहियाओं की मांग मानदेय और स्थायीकरण की है। वहीं शुक्रवार को सभी सहिया मोराबादी मैदान में प्रदर्शन करने के लिए एकजुट हुए। गौरतलब है कि राज्य में सहिया की करीब संख्या 40 से 42 हजार है। 17 साल से इन्हें अल्प मानदेय में काम करना पड़ रहा है। 17 सालों से इन्हें आश्वासन दिया जा रहा है, लेकिन कोई भी सरकार इनके स्थायीकरण पर कोई ठोस कदम नहीं उठा रही। बता दें, Jharkhand प्रदेश सहिया संघ की सचिव माया सिंह ने कहा है कि महागठबंधन की सरकार बनने के बाद हम सभी को आशा जगी थी कि हेमंत सोरेन की सरकार हमारी सुध लेगी, लेकिन सरकार अपने वादों पर खरा नहीं उतर रही है। ईडी एक्शन के बाद भी नहीं खुली हेमंत सोरेन की नींद। Jharkhand में बीजेपी विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने अवैध खनन से जुड़े सवालों के जवाब पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को घेरा है। शुक्रवार को बाबूलाल ने कहा है कि हेमंत अपनी याददाश्त ठीक करे, कागज नहीं मरा सकता। उन्होंने कहा है कि मेरी जिन चिट्ठियों पर सीएम ने पत्रवीर कहकर मजाक उड़ाया, उन्हें निकाल कर देखे, उनके बाद बोले कि सच में वे लूट में शामिल थे या नहीं। बाबूलाल ने कहा है कि साहेबगंज में पंकज मिश्रा द्वारा पत्थर, बालू, जंगल जमीन आदि की सिंडिकेट बनाकर लूट गिरोह चलाने, गलत जगह जहाज से गंगा के मार्ग से पार करने के चक्कर में ट्रकों के डूबने जैसे मामले में जुबान खोलने वाले को जेल में डालने जैसे मामलों के बारे में 2 साल में मैंने करीब 1 दर्जन पत्र लिखकर सब कुछ संज्ञान में लाया। ईडी के कार्रवाई के बाद भी सीएम की नींद इसलिए नहीं खुली कि सोए हुए को जगाया जा सकता है, जगे हुए को नहीं। सुखाड़ प्रभावित 31 लाख किसानों को इस साल नहीं मिलेगा मुआवजा। कम बारिश के कारण Jharkhand के पलामू प्रमंडल में इस साल अकाल जैसे हालात हैं। खरीफ सीजन की मुख्य फसल धान की 5% रोपनी भी नहीं हुई है। हालात का जायजा लेने के बाद 22 जुलाई को राज्य के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा था कि 30 साल पहले पड़े अकाल जैसी स्थिति है। बता दें, Jharkhand सरकार ने पलामू प्रमंडल के पलामू के 21, गढ़वा के 20 और लातेहार के 9 समेत राज्य के 22 जिलों के 226 प्रखंडों को सुखाड़ घोषित किया है। हालांकि प्रभावित किसानों को राहत और मुआवजा मुहैया कराने में जैसी तेजी दिखनी चाहिए नहीं दिख रही। अब तक Jharkhand सरकार ने सुखाड़ से संबंधित संकल्प पत्र केंद्र सरकार को नहीं भेजा है। ऐसे में यह तय है कि किसानों को इस साल के अंत में मुआवजा मिलने नहीं जा रहा, इन्हें काफ़ी लंबा इंतजार करना पड़ेगा।
पशु चिकित्सकों की नौकरी के लिए सिर्फ इंटरव्यू। Jharkhand लोक सेवा आयोग से पशु चिकित्सकों की नियमित एवं बैकलॉग पदों पर होने वाली नियुक्ति के लिए आयोग को कुल 684 आवेदन प्राप्त हुए हैं। इनमें 313 आवेदन विभिन्न कारणों से रद्द कर दिए गए। 371 अभ्यर्थियों के आवेदन सही पाए गए हैं। ये सभी अभ्यर्थी साक्षात्कार में शामिल होंगे। आयोग ने कुल 166 रिक्तियों के विरुद्ध 5 गुना तथा 500 से कम आवेदन प्राप्त होने के कारण नियुक्ति के लिए लिखित परीक्षा लेने की बजाय सीधे साक्षात्कार आयोजन करने का निर्णय लिया। नियुक्ति नियमावली में इसे लेकर किए गए प्राविधान के तहत यह निर्णय लिया गया है। डाक विभाग ड्रोन से पार्सल की डिलीवरी करेगा। आधुनिक प्रौद्योगिकी के साथ कदम ताल करते हुए भारतीय डाक विभाग ने 27 मई 2022 को गुजरात के कच्छ जिले के भुज तालुका के हबाय पोस्ट ऑफिस से भचाऊ के नेर गांव तक ड्रोन के जरिए पार्सल पहुंचाया था। ड्रोन ने 25 मिनट में 46 किलोमीटर की दूरी तय की थी। पार्सल में चिकित्सा संबंधित सामग्री थी। गुजरात में सबसे पहले सफल पायलट परीक्षण के बाद डाक विभाग अब Jharkhand में भी यह सेवा शुरू करने का कार्य कर रहा है। विभाग कई जिलों में सर्वे करा रहा है। शुरुआत में ड्रोन के माध्यम से सरकारी कर्मियों को दवा जैसी जरूरी चीजें पहुंचाने की योजना है। स्थानीयता आरक्षण में Hemant सरकार ईमानदार नहीं, सुदेश महतो। राज्य के पूर्व उप मुख्यमंत्री व आजसू नेता सुदेश कुमार महतो ने कहा है कि यह सरकार अगर स्थानीयता व ओबीसी आरक्षण के हल के लिए आगे बढ़ती तो धन्यवाद जरूर देता, लेकिन सरकार ने इसे उलझाने का काम किया है। सरकार ईमानदार नहीं रही, इसलिए इतने दिनों तक हल नहीं किया। यह एक राजनीतिक पहल है। झामुमो कभी इसे लेकर ईमानदार नहीं रहा है, अलग राज्य को लेकर भी नहीं। श्री महतो ने कहा है कि इसे 9वीं अनुसूची में डालने की जरूरत नहीं थी। दूसरी बड़ी बात यह है कि इसमें दूसरी कमी छोड़ दी। 1932 का खतियान आधार बनाने की बात कही, लेकिन भूमिहीन लोगों के लिए ग्राम सभा को अधिकार दे दिया है। यह बड़ी गड़बड़ी है। इसके माध्यम से बाहरी लोगों की एंट्री होगी। पंकज मिश्रा को नशा मुक्ति केंद्र में इलाज की सलाह। रिम्स में भर्ती पंकज मिश्रा को मेडिकल बोर्ड ने नशा मुक्ति केंद्र में इलाज कराने की सलाह दी है। मेडिकल बोर्ड के सामने इलाज कर रहे डॉक्टरों ने कहा है कि दर्द की दवा फोर्टविन से हल्की दवा लेने पर उनको बेचैनी हो जाती है। ऐसे में अब नशा मुक्ति केंद्र के अलावा इलाज के लिए कोई दूसरी जगह नहीं बची है। अंत में बोर्ड ने अपनी रिपोर्ट में डी एडिक्शन सेंटर के लिए रेफर करने की अनुमति दे दी है। वहीं बोर्ड की रिपोर्ट को रिम्स प्रबंधन ने जेल प्रशासन को भेज दिया है। गौरतलब है कि 19 जुलाई को प्रवर्तन निदेशालय ने मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तार किया था। पूछताछ के लिए ईडी ने पंकज मिश्रा को रिमांड पर भी लिया था।
Jharkhand में बिजली चोरों की अब खैर नहीं। Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड मुख्यालय में शुक्रवार को निगम के निदेशक मनीष कुमार ने राजस्व संबंधी समीक्षा बैठक की। बैठक में हर विद्युत आपूर्ति क्षेत्र के महाप्रबंधक और उप महाप्रबंधक मौजूद थे। निदेशक ने सभी क्षेत्रों की अधिकारियों को कई आवश्यक दिशा निर्देश दिया है, जिसमें कहा गया है कि बिजली बिल देने वाले ऊर्जा मित्रों पर सख्त कार्रवाई करें, बिजली चोरी की रोकथाम पर कार्रवाई करें, उपभोक्ताओं की शिकायतों का जल्द से जल्द समाधान करें, उपभोक्ताओं से बिजली संबंधी शिकायत टोल फ्री नंबर 1912 पर दर्ज करने की अपील भी की है। खेलो Jharkhand में भाग लेने वाले बच्चे दिन भर भूखे प्यासे। खेलो Jharkhand के तहत शुक्रवार को ओरमांझी के राज्य संपोषित उच्च विद्यालय के स्टेडियम में प्रखंड स्तरीय खेलकूद प्रतियोगिता आयोजित की गई थी। प्रखंड के 38 स्कूलों के छठी से 8वीं तक के छात्र छात्राओं को इसमें शामिल होने के लिए बुलाया गया था, लेकिन अव्यवस्था ऐसी थी कि इन बच्चों को दिन भर भूखे प्यासे रखा गया और शाम 6 बजे के बाद ठंड में ठिठुरते छोड़ दिया गया। बच्चे आपस में चंदा कर ऑटो से किसी तरह अपने घर लौटे। यह स्थिति तब है जब खेलो Jharkhand में भाग लेने वाले बच्चे के खाने और ट्रांसपोर्ट के लिए सरकार की ओर से फंड भी जारी किया गया है। टाटा स्टील फाउंडेशन तैयार कर रहा देश भर के वैद्यों की सूची। देश भर में जहां तहां बिखरी प्राचीन चिकित्सा पद्धति अब दस्तावेजों में सहेजी जाएगी। चिकित्सा पद्धति और जड़ी बूटियों के दस्तावेजीकरण के लिए टाटा स्टील फाउंडेशन देश भर के वैद्यों की सूची तैयार कर रहा है। इसके लिए नेशनल हीलर्स एसोसिएशन के रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया जारी है। यह जानकारी टाटा स्टील फाउंडेशन के एक अधिकारी ने दी है। उन्होंने बताया है कि टाटा स्टील फाउंडेशन ने अनौपचारिक रूप से राष्ट्रीय हीलर्स एसोसिएशन का गठन किया है। रेल इंजन बदलने के दौरान 2 ट्रेन ड्राइवरों की मौत। चक्रधरपुर रेल मंडल के राजखरसावां रेलवे स्टेशन के यार्ड में हावड़ा मेल ट्रेन की चपेट में आने से ऑन ड्यूटी 2 लोको पायलटों की मौत हो गई। दोनों की शवों को पोस्टमार्टम के लिए चक्रधरपुर अनुमंडल अस्पताल शनिवार की सुबह 8:30 बजे पहुंचाया गया। जानकारी के अनुसार लोको पायलट टीके साहना तथा सहायक loco pilot Akhtar Alam Rajkharsawan railway station के यार्ड में मालगाड़ी का इंजन बदल रहे थे। इसी दौरान हावड़ा मेल एक्सप्रेस ट्रेन की चपेट में आने से उसकी मौत हो गई। लोको पायलट टीके साहना पश्चिम बंगाल के बांकुड़ा निवासी थे। Jharkhand के 3 स्कूलों को मिला राष्ट्रीय स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा शनिवार को Jharkhand के 3 स्कूलों को स्वच्छ विद्यालय राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया। दिल्ली में आयोजित एक कार्यक्रम में केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री सुभाष सरकार ने विद्यालयों के प्रधानाध्यापकों को यह पुरस्कार प्रदान किया है। जिन विद्यालयों को यह पुरस्कार मिला है उसमें पश्चिमी सिंहभूम के कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय, नोआमुंडी Ranchi के कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय, वहीं सोनाहातू तथा पूर्वी सिंहभूम के Tata workers union high school Kadma शामिल हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.